थोड़ा बहुत वोकैब होगा, ठीक है। चलिए जल्दी आ जाते हैं, देख लेते हैं क्या है हमारे पास, ठीक है। ग्रामर का सेशन होगा, वोकैब होगा, ये ध्यान रखिएगा। और स्वागत है आप सब लोगों का आज के YouTube session में, और जल्दी से आ जाइए। I hope आपकी इंटरव्यू की तैयारियां भी अच्छी चल रही होंगी और आपने नेक्स्ट लेवल के लिए तैयारी भी स्टार्ट कर दी होगी, राइट। <clears throat> बस मुझे बता दीजिए सब ओके है कि नहीं, ऑडियो वीडियो ओके है कि नहीं, एक बार जल्दी बता दीजिए। कोई समस्या, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है? जल्दी बताइए। Is everything hunky dory? Yes, बहुत स्पीड से बता दीजिए, क्या हमारी सारी बातें ओके हैं? <clears throat> All clear? कोई बफरिंग, कोई ऐसी चीज, कोई हम्म चलो जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं, है ना, जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। ग्रामर पे आज थोड़ा फोकस रहेगा, ग्रामर पे फोकस रहेगा। और गाइस हमारे पास UP-TET के और CTET के बिल्कुल फ्रेश कोर्स है। Anyone who wants to pick it up, ठीक है, तो ये सामने आपको फैकल्टीज हैं जो आपको पढ़ाएंगे। इसमें आप कूपन कोड लगा सकते हैं मेरा दीपक, जो भी आप लेना चाहते हैं उसमें दीपक मेरी तरफ से कूपन कोड लगा सकते हैं। और गाइस मैंने ना आपको लिंक भी फॉरवर्ड कराया, अगर आप देखेंगे तो आपको मैंने लिंक भी फॉरवर्ड करे हैं, तो वो लिंक भी वहां से आप ले सकते हैं, ठीक है। आपको मैंने लिंक भी फॉरवर्ड करे हैं जो आप लिंक वहां से ले सकते हैं। आ, आप टेलीग्राम पे आप देख सकते हैं, ठीक है, मैं उसको सेपरेटली आपको भेज दूंगा, तो टेलीग्राम पे भी मैंने उसको लिंक को फॉरवर्ड करा है, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो क्या बात कर रहे हो यार, ये स्टार्ट होने में कुछ गड़बड़ हो रही है ना हमेशा। गाइस ये कुछ मेरे सेटिंग में गड़बड़ है, मैं समझ गया हूँ इसको, ठीक है ना। हाँ, वो इनिशियली वीडियो स्टार्ट होते हुए थोड़ा सा अब क्लियर है? एक बार देखो जरा, मेरे ख्याल से क्लियर होना चाहिए अब। ठीक है, वो टीम से टीम से चेक कराना पड़ेगा वो, ठीक है। हाँ जी, चलो आ जाते हैं, स्टार्ट कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन से देख लेते हैं क्या है हमारे पास और हमारे पास क्या चीज़ें हैं, जल्दी से देख लेते हैं ना। हाँ जी, वो स्टार्ट वीडियो को स्टार्ट पिक करने में शायद वो मेरे ख्याल जरा सा हो रहा है वो, ठीक है। चलिए आ जाते हैं और जल्दी जल्दी जुड़ जाते हैं। जय संतोषी माँ जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, है ना। और जल्दी से आ जाते हैं, हंकी डोरी है सब। चलो आइए, कुछ देखो ये क्वेश्चंस हमने देखे हैं, एक बार रिवीजन कर लेते हैं ताकि, और ये क्वेश्चन ना आप जैसे यूपी टीजीटी तैयार कर रहे हैं या फिर आप कोई और चीज़ तैयार कर रहे हैं, कहीं पर भी कोई क्वेश्चंस चल रहे हैं आपके और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से आपके लिए बहुत आसान होगा अगर आप ये क्वेश्चंस को जानते हैं। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं और करना स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से और तेजी से स्टार्ट करके बनाते हैं। आज, आज ऐसा करते हैं, स्पीड बना के रखते हैं ना, आज हम स्पीड बना के रखते हैं बहुत स्पीड से। चलो, एपिलेशन जो है वो उपाधि देना होता है किसी को, ठीक है, तो उसका स्पेलिंग जो है वो क्या बनेगा, B for Bombay, right. Appellation क्या होगा, बी फॉर बॉम्बे, ठीक है, उसका मतलब होता है किसी को उपाधि देना, राइट, उसका मतलब होता है किसी को उपाधि देना, तो हमारा right answer B for Bombay. अच्छा, ए फॉर एप्पल नहीं होता, बी क्या कर रहे, अपालेशन, एपिलेशन होता है ये, ठीक है, A double P E double L A T I O N. Appalled अलग चीज है, अपाल्ड अलग चीज है। सुनो, ए बी सी डी करके कहाँ जाओगे, एक काम करो A B C D answer दे लो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है ना, but answer B for Bombay है। चलो नेक्स्ट वन बताओ, ओमिशन में आप क्या स्पेलिंग बनाओगे, चलो तेजी से बता दो, मैं तेजी से चल रहा हूं आज, है ना। और ये मैंने मॉक टेस्ट कराया भी था पहले, मुझे जहां तक ध्यान है, ठीक है ना, तो इसको हम कराएंगे और जल्दी जल्दी इसको करने की कोशिश करेंगे। चलिए सेकंड वन बताइए, ओमिशन का स्पेलिंग क्या है। मुझे लगता है डबल एम और sorry single M double S आता है, ओमिशन में सिंगल एम डबल एस आता है। ओमिशन क्या लगाएंगे, है ना, O M I double S I O N. यार स्पेलिंग में अगर मैं आंसर गलत दे दूं तो आप मुझे करेक्ट कर देना, कई बार होता है स्पेलिंग्स नहीं क्लैरिटी हो पाती, ये ध्यान रखना।
चलिए अगर मैं बात करूं तो ये क्या है, O M I double S, double M नहीं आता है, ओमिशन में सिंगल एम डबल एस आता है, ये ध्यान रखिएगा। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, C for cat, right. Spelling mistake एक बहुत प्रॉब्लम एरिया है और वो हमेशा रहता है, अगर खासकर वो थोड़ी सी टफ स्पेलिंग देना शुरू कर दे। चलिए नेक्स्ट वन बताइए, बहुत बार देखा हुआ वर्ड है, जल्दी जल्दी क्लैरिटी दे दीजिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए, ठीक है। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस होते हैं ये, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, एपिलेशन उपाधि होता है, ठीक है। कैसे अगर मैं बोलूँ, किसी ने बोला बापू की उपाधि दी गई, ये बिल्कुल सही है, ठीक है ना। Appellation, epithet, by name, moniker, ठीक है, बहुत वर्ड फिर आप यूज कर सकते हो। चलिए, परसीवरेंस मतलब होता है continue to do hard work, ठीक है। और गाइस कई बार हमें ना चीजें लगता है, जैसे मैं भी पढ़ता हूं तो मुझे लगता है यार क्यों वो कैब कर रहा हूं, आती तो है, लेकिन आप समझिए उसका रिपीटिशन नहीं किया। <clears throat> आप खुद मान के चलिए कि जो हमने टेंथ में पढ़ा वो हमें आज याद नहीं है, क्यों? क्योंकि हमने उसका रिपीटिशन नहीं करा। तो repetition is the mother of skills. मैं बार बार बोलता हूं, नया पढ़ो लेकिन पुराना रिवाइज करो, ठीक है। परसीवरेंस लगाएंगे इसमें और मेरे ख्याल से स्पेलिंग बनेगी ये वाली, है ना, परसीवरेंस स्पेलिंग बनेगी A for apple, right. Perseverance का मतलब बता सकते हैं कोई आप में से? Continue to do hard work, continue to do hard work, या फिर लगे रहना और डटे रहना, लगे रहना और डटे रहना, राइट, ये ध्यान रखना। तो अगर मैं बोलूं परसीवरेंस का मतलब होता है जब आदमी लगा हुआ है, डटा हुआ है, है ना, और अपने गोल से हट नहीं रहा है, राइट। चलिए जल्दी बताइए इसमें कौन सा है। बहुत सिंपल है यार, तेजी से आ जाइए, स्पीड से बढ़ा दीजिए और देख लेते हैं कौन सा आंसर है। क्विजलिंग होते हैं गद्दार टाइप में, पॉलेमिक होता है शास्त्रार्थ करना, पैरोक्सिज्म, पैरोक्सिज्म होता है एक तरीके से किसी चीज का फ्लो जो बोलते हैं, paroxysm of laughter, paroxysm of hate. मैंने कहा यार there seems to be a paroxysm of hate in the country, यानी एक दूसरे के खिलाफ नफरत की लहर चल पड़ी है, है ना। क्विजलिंग होते हैं थोड़े गद्दार टाइप में जो होते हैं, क्विजलिंग मतलब ट्रेटर टाइप या कुछ ऐसे बोल सकते हो। पॉलेमिक थोड़ा सा शास्त्रार्थ करने लायक किसी चीज में बोलते हैं। अच्छा, परफंक्टरी का स्पेलिंग गलत है मेरे ख्याल से। परफंक्टरी, परफंक्टरी जो होता है टी ओ आर वाई होता है मेरे ख्याल से। परफंक्टरी का जो स्पेलिंग होता है वो होता है टी ओ आर वाई। ये वर्ड्स को देखिए यार, बड़े प्यारे वर्ड्स हैं, करेंगे, याद करेंगे, आइडिया लेंगे, मुझे लगता है आप अच्छा कर पाएंगे। तो क्विजलिंग का स्पेलिंग सही है, ये सही है, ये सही है, ये वाला स्पेलिंग जो था वो आपका गलत है, ठीक है। फोर्थ में डी फॉर दिल्ली जो है वो आपका गलत स्पेलिंग है, ये ध्यान रखिए। चलिए, अच्छे वर्ड है यार, अच्छे वर्ड है, जल्दी बता दीजिए क्या राइट आंसर बन रहा है। बहुत प्यारे वर्ड है और मैं चाहूंगा इन स्पेलिंग्स को ना जो मैं दे रहा हूं इनको आप एज आ वर्ड को भी लेके चलिए, है ना, एज आ, हाँ क्या कहते हैं, एज आ आप इनको क्या लेके चलिए, vocabulary भी लेके चलिए, स्पेलिंग तो याद करिए ही करिए, आप इनके वर्ड्स के मीनिंग भी याद करिए। क्वैगमायर होता है दलदल टाइप में, ठीक है, क्वैगमायर एक तरह से दलदल, एक तरह से क्या कहते हैं उसको बोलते हैं ना, क्विक सैंड भी बोलते हैं हम लोग, एक तरह से कहीं फंस जाना। क्वांड्री क्या होता है, क्वांड्री, क्वांड्री बोलते हैं ना, I mean a quandary, I don't know what to do. Quandary मतलब होता है दुविधा में होना, ठीक है, इनको इन डिलेमा भी बोलते हैं। I am in dilemma, I don't know what to do, I am in dilemma, I really don't know what to do, right. तो अगर मैं बोलूं if someone is in quandary, someone is in dilemma, यार ये आंसर है गलत, ठीक है, ये आंसर गलत है। क्वैगमायर का स्पेलिंग सही है। क्विबल होता है मतलब थोड़ा सा इधर उधर करना, मतलब प्रिवेरिकेट करना टाइप में बोल, नहीं क्विबल, हाँ प्रिवेरिकेट सेंस में थोड़ा सा यूज कर सकते हैं, इसका मीनिंग देख लेंगे। ई क्विबल्स और प्रिवेरिकेट और बीटिंग अराउंड द बुश कुछ उस टाइप में बोल सकते हैं। क्वाइसेंट थोड़ा चुप रहने वाली सेंस में लिया जाता है। तो स्पेलिंग दोनों सही है, बी हमारा सही है। Quandary, I am in quandary, I don't know what to do, I am in quandary, I am in a fix, इसको आप बोल सकते हैं ना, इन अ फिक्स भी बोल सकते हो, ठीक है, इन डिलेमा भी बोल सकते हो, यानी जब बंदा दुविधा के अंदर होता है, राइट, ये ध्यान रखिएगा। <clears throat> चलिए आ जाइए नेक्स्ट की तरफ। बहुत simple, the project is a disaster. <clears throat> ये बताइए इज एम आर कौन सी वर्ब है? अगर कोई आपके, और खासकर जब वो मेन वर्ब बन के आती है, है ना, he is a good boy, ठीक है, he is a, he is a bad boy, she is a good girl, तब जब वो एक मेन वर्ब बन के आती है तो ध्यान रखना ये जो होती हैं ये एक लिंकिंग वर्ब्स होती हैं। ये आपकी जो is am are was were होते हैं ये बी की फॉर्म होती है, बी की फॉर्म जो होती है वो ध्यान रखना वो एक लिंकिंग वर्ब के तौर पे जुड़ के आती है, ठीक है, ये एक लिंकिंग वर्ब के तौर पे जुड़ के आती है, ये ध्यान रखिएगा, राइट। चलिए, तो ये क्या होती है लिंकिंग। ट्रांजिटिव वो होती है जिनके पास ऑब्जेक्ट होते हैं, इनट्रांजिटिव वो होती है जिनके पास ऑब्जेक्ट नहीं होते, ऑक्सिलरी वर्ब वो होती है जो सहायक वर्ब होती है, जो हेल्प करने आती है, राइट, ये ध्यान रखना। <clears throat> चलिए आ, ये कौन सा लगाएंगे? वैसे स्मेल जो है, ठीक है ना, स्मेल लिंकिंग वर्ब के तौर पे भी आती है, बट यहां पर वो कह रहा है वो क्या स्मेल करता है, वो सूप को स्मेल करता है। तो यानी स्मेल करने का जो इंपैक्ट है वो सूप पर पड़ रहा है, ठीक है, यानी ये इसका रिसीवर हो गया तो ऑब्जेक्ट है। और ऐसे भी बोल सकते हैं the soup is smelt by him, है ना। तो अगर मैं इसमें आंसर बनाना चाहूं तो इसके पास ऑब्जेक्ट है, तो ये आपकी कौन सी वर्ब होगी, ये आपकी ट्रांजिटिव वर्ब होगी, ठीक है। ही स्मेल्स द सूप, ठीक है, तो ही स्मेल्स द सूप में वो जो स्मेल्स है उसका इंपैक्ट कहां पड़ रहा है, सूप पर पड़ रहा है, ठीक है। यार देखो, पहले तो एक काम करा करो, ए बी सी डी लिख लिया करो, लेकिन ये बता दिया करो किसके लिए लिख रहे हो, तुम्हें पकड़ा भी तो जाएगा फिर। मैं तुम्हें पकड़ूंगा कैसे, क्योंकि चाय पे भी बुलाना है और भी बहुत काम होते हैं, ठीक है ना। तो अपना है ना क्वेश्चन के आगे नाम वो लिखा करो, सात का ए, सिक्स का ए, ताकि मुझे पता लग जाए तुम कर क्या रहे हो। ऐसे मुझे ना पता नहीं लग पाता दोस्तों, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर दिया करो। <coughs> सॉरी, हाँ जी। तो अगर मैं बात करूं ही स्मेल्स द सूप, तो यहां पर स्मेल जो है उसका इंपैक्ट है सूप पर, और इसका आप पैसिव वॉइस भी बना सकते हो, the soup is smelt by him, ठीक है। तो यहां पर आपका ये ट्रांजिटिव वर्ब है, ये ध्यान रखना, ठीक। हाँ जी, वो क्या स्मेल करता है, वो सूप स्मेल करता है, राइट, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए आ जाइए, <clears throat> एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। एट्रीब्यूटिव क्या होते हैं इनमें से देखो, ये मैंने क्वेश्चन लिया भी था। एट्रीब्यूट समझते हो, जो किसी को समर्पित होते हैं। जैसे अगर मैं बोलूं good boy, good boy attribute कर रहा है ना, नाउन है, ये एडजेक्टिव है, तो ये आपका एट्रीब्यूटिव हो जाएगा, ठीक है ना। अगर मैं बोलूं ये आपका एट्रीब्यूटिव हो जाएगा, राइट, ये ध्यान रखना। लेकिन इसमें फाइंड तो कोई एडजेक्टिव ही नहीं है, फाइन है यार ये। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, ये फाइन है, ठीक, तो इसको थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं, फाइंड नहीं है, ये फाइन है, ठीक, ये ध्यान रखना। <clears throat> ये आपका फाइन है। I I am I sir, I want to, I want to tea with you, I want to have a cup of tea with you, है ना। हाँ जी, लेट्स रीड इट और फीका। अच्छा देखो, आप इसमें से एक ही है, जो मुझे लगता है क्या कर सकते हो, जिसको आप एट्रीब्यूटिव यूज कर सकते हो। आप ऐसे तो बोल नहीं सकते अलाइव बॉय, आप बोलते हो ही इज अलाइव, ठीक है, तो ये बाद में आ रहा है, ये प्रेडिकेटिव है, ठीक है ना। सुन लीजिए, मैं अब समझा रहा हूं क्या सम, पहले समझ लीजिए। एट्रीब्यूटिव वो होते हैं जो पहले आते हैं। एट्रीब्यूटिव का मतलब होता है जैसे जो पहले आते हैं, गुड बॉय, ब्यूटीफुल गर्ल, ठीक है, beautiful girl, bad boy, right. अगर मैं बोलूं तो ये आपके एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव्स होते हैं। दो तरीके से होते हैं, एक प्रीडिकेटिव होते हैं, एक एट्रीब्यूटिव होते हैं। जो पहले आते हैं नाउन से वो आपके एट्रीब्यूटिव कहलाते हैं, जो नाउन के बाद में आते हैं वो प्रीडिकेटिव कहलाते हैं, ठीक है। सुन लीजिए दोबारा, एट्रीब्यूटिव जो नाउन से पहले आकर उसको एट्रीब्यूट करते हैं यानी डिफाइन करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो नाउन के बाद आते हैं। जैसे अगर मैं बोलूं आ, क्या कहते हैं, कई एडजेक्टिव वैसे भी हो सकते हैं। गुड देखो ऐसे भी बोल सकते हो, ही इज गुड, तो ये एट्रीब्यूटिव भी हो सकता है और ये आपका प्रेडिकेटिव भी हो सकता है। बट कुछ एडजेक्टिव या तो बाद में आते हैं या पहले आते हैं। इसमें फाइन कैसे बोलेंगे आप? ऐसे तो बोलेंगे नहीं फाइन बॉय, आप कैसे बोलते हैं आई एम फाइन, तो इसका मतलब फाइन जो है बाद में आया, ये प्रेडिकेटिव है, right. Well, he is well, आप क्या बोल रहे हैं, ही इज वेल, ठीक है, तो ये भी आपका प्रेडिकेटिव है। लेकिन शीयर फुलिशनेस यानी पूर्ण रूप से मुखर, मुख, क्या मूर्खता, शीयर फुलिशनेस है ना, तो ये शीयर जो है वो पहले आ गया, तो ये आपका एट्रीब्यूटिव हो गया। अलाइव भी आप बाद में देते हो तो वो आपका प्रेडिकेटिव हो गया। ये आप सॉरी फाइन है यहां पर, ये प्रेडिकेटिव है, ये प्रेडिकेटिव है, ये प्रेडिकेटिव है, और आपका सी जो है वो आपका एट्रीब्यूटिव है, है ना। अभी मैं प्रेडिकेटिव के भी एग्जाम्पल ले रहा हूं, बिफ कर रही है, ठीक है, अभी मैं प्रेडिकेटिव के भी एग्जाम्पल ले रहा हूं। देखिए इसमें कौन से प्रेडिकेटिव है, इसमें से कौन सा प्रेडिकेटिव है। आप बड़ा आसान है यार, आपने ये दुनिया देखी है, आपने ये दुनिया देखी है, ध्यान रखना। प्रेडिकेटिव वाली और ये वाली दुनिया आप देख चुके हो। अच्छा आप देखो ग्लैड को यूज करो, आप बोलोगे आई एम ग्लैड, है ना, यही बोलोगे आप, ऐसे तो नहीं बोलोगे ग्लैड बॉय, ठीक है, I am glad, he is glad, ठीक है, तो ग्लैड बॉय करके नहीं बोलते आप। इनर फीलिंग, इनर फीलिंग, ये आप देखो ये पहले आ गया, ठीक है ना। मेन क्वेश्चन, मेन क्वेश्चन या मेन कुछ ऐसे करके जो भी ये आ गया, elder, elder boy, elder sister, ठीक है। तो ये तीनों पहले आ गए, लेकिन ये वाला बाद में आ रहा है। तो अगर इन तीनों को लूं, ये आपके कौन से हो गए, ये एट्रीब्यूटिव, ये एट्रीब्यूटिव, ये एट्रीब्यूटिव और ये आपका प्रेडिकेटिव, राइट। ये ध्यान रखिए। बात समझ आ गई है मित्रों, दोस्तों? नहीं तो सुनो, चाय बनवा लेता हूं मैं आपके लिए, अच्छे से समझ आएगी फिर। अगर अभी समझ नहीं आई तो बता देना, फिर चाय पे आपको आना पड़ेगा, तब समझ आएगी। चलिए टेन नंबर बता दो जल्दी से, आ जाओ, ठीक है। My job is drafting letter. Channel को सुनो, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, है ना। दो, अच्छा ऐसे बहुत से एडजेक्टिव है, ठीक है ना, ऐसे बहुत से एडजेक्टिव है जो आपको ही वाज ग्लैड बिफोर, देखो ये कह रहे, कोई कह रहा है he was glad before marriage, universal truth है। शादी से पहले ही ग्लैड हो सकते हो आप, शादी के बाद तो ग्लैड में से ना कुछ हट जाता है, है ना। ग्लैड में से देखो कुछ, जब किसी की शादी, अब तुमने बात छेड़ी है तो मैं बताता हूँ, ग्लैड वर्ड होता है खुश, ठीक है ना। जब तक शादी नहीं होती वो एक लैड होता है, लैड मतलब होता है लड़का, छोरा, है ना। जैसे ही उसका शादी हो जाता है वो सैड हो जाता है, है ना। तो ये वर्ड के ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, जैसे जैसे आप जीवन में आगे बढ़ते हो तो वर्ड के ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं। ग्लैड होता है खुश, जिसके अंदर लैड होता है, लैड मतलब होता है लड़का, लड़का जो होता है वो होता है खुश, ठीक है। फिर उसकी शादी हो जाती है, वो सैड हो जाता है। लॉजिक नहीं बनी है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा देखिए, my job is drafting letters, my job is drafting letters. कभी भी आपके पास ये बी की फॉर्म आती है और उससे फिर निकलता है मेरी जॉब है क्या, अब मेरी जॉब है क्या ड्राफ्टिंग लेटर, तो ये इसको ना एक्चुअल में इज एम आर के कभी भी ना ऑब्जेक्ट नहीं आते दोस्तों, ये ध्यान रखना, इज एम आर के है ना, हाँ जी, कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आते। यार मैं समझा नहीं, कोई कुछ पूछ रहा है, मेरे ध्यान देख नहीं पा रहा था। चलिए हाँ जी, चलिए अगर मैं बात करूं तो ये इज एम आर का जो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये ध्यान रखना। सुनो यार, कई एडजेक्टिव होते हैं जो आपके, अ, प्रिडिकेटिव और क्या कहते हैं एट्रीब्यूटिव दोनों यूज हो जाते हैं। आपसे यूज हो रहा हो तो दोनों मान लेना, क्या दिक्कत है। प्रॉब्लम यही आती है जब हम चीजों को रटना स्टार्ट कर देते हैं। मैं बार-बार बोलता हूं यार, चीजों को पढ़िए, साइड कर दीजिए और उसको डील करना सीखिए, राइट। चलिए, ये आपका कॉम्प्लीमेंट होता है। बी की फॉर्म हमेशा कॉम्प्लीमेंट लेती है।
ठीक है ना। बी की फॉर्म हमेशा कॉम्प्लीमेंट लेती है बी की फॉर्म के बाद, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। अगर मैं बोलूं बी की फॉर्म क्या कहते हैं कॉम्प्लीमेंट लेती है, और ये ध्यान रखना उसके ना तो ऑब्जेक्ट होते हैं ना उसको और कुछ होता है, तो यहां पर आएगा complement of the verb, right, ये ध्यान रखिए। कॉम्प्लीमेंट वो होता है जो किसी चीज को पूरा करता है, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट होता है जो किसी चीज को पूरा करता है। जैसे अगर मैं बोलूं ही ही इज आ मॉन्स्टर, अगर मैं बोलूं ही इज अ मॉन्स्टर, तो देखिए ये बी की फॉर्म है। अगर मैं खाली ही इज लिख दूं तो कोई मीनिंग बन रहा है, तो ये जो मॉन्स्टर है ये इसका कॉम्प्लीमेंट है, यानी ये इसको पूरा करने आया है। और बी की फॉर्म के बाद कॉम्प्लीमेंट ही आते हैं। कई बार सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होते हैं, कई बार ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं, वो अलग-अलग तरीके से हम ले सकते हैं, राइट। चलिए देखो ये क्वेश्चन लिया गया था, अमेज़न बहुत बड़ी रिवर है, उसके पीछे आप दा लगा सकते हैं, ठीक है। द अमेज़न इन ब्राजील, मुझे नहीं लगता ब्राजील के साथ कोई आर्टिकल आएगा, ठीक। और इज, और फिर क्या हो जाएगा, द लॉन्गेस्ट है ना रिवर इन साउथ अमेरिका के साथ भी कुछ नहीं आएगा। तो मुझे लगता है आप इसका आंसर बिल्कुल आसानी से बना पा रहे होंगे, बी फॉर बॉम्बे। और यही लेवल आता है, बस आपको डील करना आना चाहिए। मैं बार-बार बोलता हूं, the people who are cramming the stuff face lot of problem in paper, क्योंकि वहां पर सिचुएशन अलग होती है। आप रटिए मत, आप समझिए, आइडिया लीजिए और उसके बेसिस पे आंसर लगाइए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करिए। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका हाथ चलने लगता है और आप एक आइडिया में अच्छा हो जाते हैं। क्योंकि यार पेपर में ना इतना टाइम नहीं होता कि आप याद करें, अच्छा वो 17 तारीख 2023 को है ना मार्च में हमें ये वाला टॉपिक इस पे पढ़ाया गया था, लाओ वापस। इतने में रिट्रीव करोगे उतने में पेपर खत्म हो जाएगा। तो आपको जल्दी जल्दी करना होता है, ये ध्यान रखना। चलिए बताइए, ये भी बहुत आसान है यार दोस्तों, बहुत आसान है, जल्दी कर लेते हैं, है ना। He took a U turn, U turn में आएगा या के साउंड के साथ आप आ लगाते हो, ठीक है, या साउंड के साथ आप आ लगाते हो। और फिर उसने क्या बोला, he took a U turn and saw an umbrella, ठीक है, सॉ एन अम्ब्रेला, ठीक है, लाइंग ऑन दी रोड, ठीक है, saw an umbrella lying on the road, right, ये ध्यान रखना। ए फॉर एप्पल, यार ये नॉलेज जो है ना, मैं सच बात बोल रहा हूं, ये कई बार है ना जब आपको रियल जरूरत होती है काम नहीं आती। आपके रियल जो काम आते हैं वो आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड काम आता है, and how easily you can retrieve the stuff, ठीक है। तो थोड़ा सा मेरा मानना है कि जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा, हमेशा मॉक टेस्ट, हमेशा प्रैक्टिस क्वेश्चन जरूर करें। मैं आपको कई बार वोकैब्स के क्वेश्चन देता हूं और सब देता हूं, तो ये सारी चीजें आपको बहुत ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए, हाँ जी, she is wearing bracelet on dash wrist, बता दीजिए क्या है यहां पर सिचुएशन। जल्दी चलते हैं, थोड़ा वोकैब भी लेके चलेंगे। She is wearing a bracelet on any wrist, मेरे को नहीं लगता बोल सकते हैं, है ना। She is wearing a bracelet on, क्या आंसर लगा सकते हैं? बोथ आ नहीं सकता है, ठीक है। एनी बोलना सूट नहीं कर रहा, एवरी भी नहीं कर रहा है यार, है ना। मुझे तो ईच वाला आंसर सही लग रहा है शायद, है ना। मुझे लगता है ईच वाला आंसर ज्यादा प्रेफर्ड है, बाकी तो मुझे सूट कर ही नहीं रहा है। सुनो, ए बी सी डी बोलने वालों क्वेश्चन नंबर भी लिख दिया करो, जल्दी आइए। हाँ जी, बहुत स्पीड से बताइए, बहुत स्पीड से। ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ये क्वेश्चन डिफाइन करेगा कि आपका सेंस ऑफ जजमेंट कैसे चलता है। चलिए जल्दी बताइए, क्वेश्चन नंबर 14 ये बताएगा कि हमारा सेंस ऑफ जजमेंट, एक आइडिया क्या है, कैसे हम काम कर पाते हैं। जल्दी, do it fast. Despite the advances in IT, dash of the ocean is yet to be discovered. Despite the advances in IT, dash of the ocean is yet to be discovered. जल्दी से देखिए क्या आंसर हो सकता है। देखिए पहली बात तो यहां पर ओशियन है, यानी ये सिंगुलर है, और मोर ऑफ द ओशियन तो हम बोल ही नहीं सकते। सेवरल के लिए प्लूरल बनाना पड़ेगा, ऑफ यू के लिए भी प्लूरल बनाना पड़ेगा, राइट। तो अगर मैं बात करूं तो राइट आंसर क्या आएगा? A for apple. Right answer क्या आएगा? A for apple. Despite the advances in IT, much of the ocean, much of the ocean का मतलब ओशियन में से सर्टेन पार्ट, राइट। तो यहां पे मच लगाना ज्यादा सही है। चलिए बताइए, simple question, multiple time discuss किया चुका है। That information you provided was very useful. जो भी इंफॉर्मेशन तुमने प्रोवाइड की वो बहुत यूजफुल थी। अब देखिए यहां पर लिटिल का मतलब होता है थोड़ा है, है ना, सॉरी आ लिटिल का मतलब थोड़ा है, लिटिल का मतलब होता है ना के बराबर, राइट। और द लिटिल होता है सारे का सारा। द लिटिल का मतलब क्या है दोस्तों? सारे का सारा। तो वो कह रहा है जितनी भी इंफॉर्मेशन तुमने प्रोवाइड की वो बहुत यूजफुल थी। जितनी भी इंफॉर्मेशन तुमने प्रोवाइड की वो बहुत यूजफुल थी। तो इसका मतलब क्या आना चाहिए? द लिटिल। द लिटिल मतलब जितनी भी, सारी की सारी, राइट। ये ध्यान रखना, जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो सारी की सारी, राइट। चलिए सिक्सटीन, सिक्सटीन नंबर गायब है, अच्छा आ जाइए जल्दी से। हाँ जी, बिफोर की पार्ट ऑफ स्पीच बता दो। बहुत सिंपल है यार, ये सबको पता होना चाहिए। देखिए ये बिफोर क्या करने आया है, ये बिफोर दोनों को जोड़ रहा है, दो क्लॉजेज हैं उनको जोड़ रहा है, तो ये क्या है? ये आपका कंजंक्शन है। और अगर वो हमारे से पहले आ गया तो ये उसकी पोजीशन है और इसके पास ऑब्जेक्ट भी है। बिफोर के पास, जैसे अगर मैं बोलूं he is standing before me, तो इस बिफोर के पास ऑब्जेक्ट भी है, इस बिफोर के पास ऑब्जेक्ट भी है, तो ये जो बिफोर है वो आपका क्या है? ये बिफोर आपका बन जाएगा, अगर मैं बात करूं तो प्रैपोजिशन, राइट। ये ध्यान रखना। तो सेकंड वाला बन गया प्रैपोजिशन, राइट। और वो कह रहा है शीश I it should have been told me before, ये मुझे पहले बता देना चाहिए था। तो बिफोर क्या कर देना चाहिए था? टोल्ड। तो ये आपकी वर्ब है, तो ये आपका बन जाएगा एडवर्ब, ठीक। ये ध्यान रखिएगा, ये आपकी वर्ब है तो वो आपका बन जाएगा एडवर्ब। और अगर आपको ये चीजें आती है तो आप किस पेपर से घबराते हो, मुझे उसका नाम बताओ जरा, खासकर टीचिंग के अंदर, है ना। देखिए चलिए आप पीओ की तैयारी कर रहे हैं तो पीओ के लिए तो मैं बोलता हूं चलो आपके पास एक बहुत स्टैंडर्ड इंग्लिश होना चाहिए, लेकिन अगर आप किसी टीचिंग का कर रहे हैं तो एक, एक एवरेज इंग्लिश से भी काम चल जाता है। बस साथ में मैं हमेशा बोलता हूं कि रीडिंग चलनी चाहिए, है ना, साथ में हमेशा रीडिंग चलनी चाहिए, जो मैं भी आजकल नहीं कर पा रहा हूं। एंड वेरी सैडेस्ट पार्ट कि रीडिंग करना एक, एक कहते हैं ना पेनेशिया है, हमें इंग्लिश का पूरा सेंस देती है रीडिंग। तो रीडिंग मत छोड़ो यार दोस्तों। मैं भी प्लानिंग कर रहा हूं कि मैं डेली आपको कुछ रीडिंग के लिए दे पाऊं, तो वो भी एक बड़ा अच्छा हो जाएगा कि हम लोग नाइट में सोने से पहले कुछ एक दस मिनट की रीडिंग कर पाए तो भी हमारे लिए बहुत, कहते हैं ना, ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन यार ज्यादा बार हो चुका है, बस जल्दी जल्दी लगा लेते हैं। बार्किंग ऑफ डॉग यानी ये भौंकना। मैंने हमेशा आपको समझाया कि जब भी आपके पास वर्ड बोलते हुए आईएनजी हो और ना ने नी आ जाए, यानी वो आईएनजी वाला वर्ड हो और बोलते टाइम ना ने नी आ जाए, तो वो आपका जेरंड कहलाता है, राइट। और अगर वो आपको ऐसे बोले हुआ हुए हुई, हुआ हुए हुई, तो ये क्या है, ये फिर आपका वो एडजेक्टिव बन जाता है, ठीक। जैसे मैंने बोला उबलता हुआ पानी, जैसे मैंने आपको बोला बॉइलिंग वाटर, ठीक है, तो इसका जब आप हिंदी बनाओगे तो क्या बनेगा, उबलता हुआ पानी। तो ये फिर आपका क्या बन जाएगा, उबलता हुआ, उबलता उबलता हुआ फिर आपका एडजेक्टिव हो जाएगा। और अगर मैं बोलूं, है ना, बॉइलिंग, अगर वैसे देखो नाने नहीं आया तो देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, कुत्तों का भौंकना, है ना, तो ये जेरंड होगा, ठीक, इसका मतलब ये जेरंड है। क्राइंग, क्राइंग मतलब यहां से क्या निकला, रोना, और ये सही बात है यार, जीवन में जो लोग रोते हैं क्या मिल गया उनको, आउटकम तो जीरो है। और सच बात बोलूं, दो चार दिन बाद तो अपने भी परवाह नहीं करते। जीवन में जब तक आप बोल्ड खेलते हो, चीजों का सामना करते हो, और मतलब मेरा style, my style of doing is कि अगर आपको लगता है प्रॉब्लम है यार, फेस करो, सामना करो और भिड़ जाओ एकदम, कोई दिक्कत नहीं, देखा जाएगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बट वो जो ये रोना धोना, ये emotional game, that really doesn't work in real life, है ना, that doesn't help you at all. ये इमोशनल ना तो आप बोले ना रहे, और आउटकम है zero. Emotional people are emotional fool, they don't get anything out of it. Emotional के आगे मैं हमेशा बोलता हूं आर यू इमोशनल, फिर मैं थोड़ा सांस लेके बोलता हूं फूल, क्योंकि वो लोग डिसीजन कुछ नहीं ले पाते जीवन में। टू पास, टू पास जो है टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये हमेशा होता है इन्फिनेटिव, ये हमेशा होता है इन्फिनेटिव, राइट, ये ध्यान रखना। तो आंसर बन गया जेरेंड जेरेंड इन्फिनेटिव। आंसर क्या बन गया, जेरेंड जेरेंड और इन्फिनेटिव, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन मैंने लिए हुए हैं, लेकिन मेरे को आप बस ना इसको सही कर दो। अच्छा देखिए, मैं एक थोड़ा सा हटके बात बोल रहा हूं, जितने भी लोग आप में से ये मानते हैं कि वो इमोशनल हैं, आप नहीं मानते, आप दुखी हैं।
मतलब जितने भी लोग आप में से मानते हैं कि वो इमोशनल डिसीजन लेते हैं या वो इमोशनल है, मैं सौ प्रतिशत गारंटी के साथ कह रहा हूं, लाइफ को हेल बना के रखते हैं हम लोग। People who are very professional in dealing with people, या जिनको मैं नहीं कह रहा कि आपको फर्क ही ना पड़े चीजों का, फर्क पड़े लेकिन कुछ लोगों की चीजों का। अब ऐसा थोड़ी है टेलीग्राम पे दो लोगों ने मुझे गाली दे दी और मैं रात भर सो नहीं पाया, मैं तो और जबरदस्त सोता हूं। क्यों सोता हूं भाई? हेटर्स भी तो होने चाहिए। You have haters, that's a good news, है ना। तो आप आराम से सोइए, कोई दिक्कत नहीं। दो लोगों ने बुरा कहा है, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा कोई फर्क ही नहीं पड़ता। हाँ, बट आप अपने आप को इंटैक्ट रखिए। इमोशनल गेम में आउटकम जीरो है। किसी ने सो एंड सो ने, आपको पता है कहाँ हमें पेन होता है, किसी ने सो एंड सो ने कुछ बात कह दी कहीं पर, है ना, और अब मैं उस बात को और बात भी किसी से मुझे पता लगी, अब मैं भाई पूरे दिन चिंता में। मत करिए, आउटकम जीरो है। चलिए यहां पर देखते हैं करेक्ट कौन सा है। वो कह रहा है आ वीक्स हॉलिडे, मुझे ये सही लग रहा है यार, है ना, क्योंकि वीक सिंगुलर है, अपोस्ट्रोफी एस है, ये बिल्कुल सही है। ठीक, a day's leave, a day's leave को आप ऐसे लिखेंगे, आ डेज लीव, क्योंकि एक दिन की छुट्टी है। फाइव डेज लीव को आप ऐसे लिखेंगे, फाइव है और डेज क्योंकि प्लूरल है, अपोस्ट्रोफी बाद में लगेगा और फिर आप ऐसे लिखेंगे फाइव डेज लीव, ठीक है। और two hours delay, two hours, ठीक है, डिले, इसको आप ऐसे बोलेंगे। मतलब जब अपोस्ट्रोफी एस लग जाए तो फिर वो बाद में, मतलब अगर आपके पास ऑलरेडी एस है तो वो उसके बाद में अपोस्ट्रोफी लगता है, मतलब टू आवर्स, फिर यहां पर अपोस्ट्रोफी आएगा और फिर टू फाइव डेज है तो यहां पे अपोस्ट्रोफी आएगा। आर डेज तो ये एक ही दिन है तो इसके बीच में आप करके अब बाद में अपोस्ट्रोफी लगा सकते हैं, और आ वीक्स हॉलिडे जो है वो आपका सही है। एक बार इमोशनल हुए थे उसके बाद कभी नहीं हुए, यार ये बात बड़ी सही बात है। और देखो कहना बड़ा आसान है और कर पाना बड़ा मुश्किल है, मेरा मानना तो ये है। मैं तो आकर आपको हजार बातें बोल दूंगा, but when you go into your shoes then the real problem comes, ठीक है ना। हाँ जी, चलो जी, देखो इमोशनल वाली बात पे आप कहेंगे तो मैं एक घंटे का लेक्चर ले सकता हूं with lot of examples, slide बना के ले आऊंगा, ठीक है ना, पिक्चर्स बना के ले आऊंगा, और इमोशनल वाली चीज पे तो we can conduct one hour of lecture, ठीक है ना, क्योंकि उसमें आपको एग्जाम्पल के साथ समझाना पड़ेगा कि भाई इमोशनल बंदा क्यों फूल होता है, ठीक है। आज वो लेक्चर नहीं है तो आज हम उस पर बात नहीं करेंगे। बाकी मान लो इमोशनल बंदा फूल होता है, इमोशनल फूल बोलते हैं उसको, ठीक है, और इसको मैं एम्फेटिकली बोलता हूं, बहुत जोर शोर से बोलता हूं, है ना, और that is the reason why I don't play the emotional games and I don't allow people to play emotional game with me, okay. हाँ जी, चलिए, बेबी ऑफ वेल, वेल के बेबी को हम जानते ही हैं दोस्तों, बहुत बार हम पढ़ चुके हैं। वेल का मेल जो होता है वो बुल होता है, वेल का फीमेल जो होता है वो काउ होता है, और वेल का जो बेबी होता है वो काफ होता है, ठीक है। स्वान का बेबी सिग्नेट ही होता है, स्वान का बेबी सिग्नेट होता है, वेल का बेबी काफ होता है। हॉर्स का बेबी नहीं होता काफ, हॉर्स का जो बेबी है, हॉर्स का मेल बेबी होता है कोल्ट और फोल, ठीक है, और हॉर्स का फीमेल बेबी होता है फिली। हॉर्स का फीमेल बेबी क्या होता है दोस्तों? फिली, राइट, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए, हॉर्स का फीमेल बेबी क्या होता है? फिली होता है, तो ये वाला पार्ट हमारा गलत है, और शीप का लैम्ब होता है, ये भी सही है। हर तरह का क्वेश्चन आपको बनाना आना चाहिए, हर तरह का क्वेश्चन आपको बनाना आना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक। चलिए जल्दी से आ जाइए 21 नंबर पे। इन क्वेश्चन को जरा ठीक कर दो, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट्स है यार, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, इनको जल्दी जल्दी ठीक कर दो। चैनल को फिर मैं बोल रहा हूं जरा दौड़ा देना, है ना, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हर तरह का ज्ञान है यहाँ पर, है ना। फोकस हमारा पेपर ही रहेगा, बट एडिशनल ज्ञान भी जरूरी होते हैं जीवन में, क्योंकि मैं बहुत लोगों को देख चुका हूं उनके पेपर खराब क्यों गए, they were emotionally you know like क्या बोलते हैं ना, there was some emotional breakdown, और कहीं ना कहीं वो पेपर को उस तरह डील नहीं कर पाए, कुछ फैमिली इश्यूज चल रहे थे, कुछ पर्सनल इश्यूज चल रहे थे, उस वजह से वो पढ़ाई नहीं कर पाए, उस वजह से देखिए माइंड में अगर आपके कुछ और घूम रहा है तो ऑब्वियसली फिर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में हम रहते हैं। चलिए, Rohit is as fast as और परहैप्स फास्टर देन मनीष। देखिए एज के साथ आपका पॉजिटिव डिग्री आता है, और जब देन आ जाए तो कंपैरेटिव डिग्री आपका आता ही है। मुझे नहीं लगता इसमें आपको किसी करेक्शन की जरूरत है। 21 नंबर में डी फॉर दिल्ली लगा दीजिए, कोई करेक्शन की जरूरत आपको नहीं है। चलिए नेक्स्ट बताइए, बहुत सिंपल वन।
चलिए बहुत तेजी से बता दीजिए, बैड हैबिट शुड बी, यार ये बहुत प्यारा वर्ड भी है, bad habit should be nipped in the bud, यानी इसको बोलते हैं निप्ड इन द बर्ड का मतलब शुरुआत होते ही खत्म कर देनी चाहिए। Bad habit should be nipped in the bud, यानी कोई भी हैबिट को शुरुआत होते ही खत्म कर देना चाहिए अगर वो बैड है तो। निप्ड इन दी बर्ड, है ना। बर्ड जानते हैं, बर्ड मतलब होता है कली, है ना, और निप मतलब होता है एक तरह से उसकी ग्रोथ रोक देना। तो अगर कोई भी बैड हैबिट है, it should be nipped in the bud. अगर बच्चे ने कोई गलत काम किया है तो उसको पहली बार में ही चटाके फटाके कर दो, धो दो, ताकि उसे डर लगे कि ये काम बहुत गलत था और इसको मुझे आगे नहीं करना। अगर उसको हल्का वार्निंग देके छोड़ा गया तो उसे लगेगा यार ये तो बड़ा नॉर्मल सा काम था, ही विल, ही और she will be doing it again, ठीक है। तो अगर आपको लगता है बच्चे ने कुछ गलत काम किया है, शुरू में ही चटाके फटाके, चटाके फटाके जानते हैं आप सब लोग, आते होंगे सबको करने, पेरेंट्स जितने भी हैं वो सबको चटाके फटाके करने आते हैं। वैसे आजकल के पेरेंट्स को थोड़ा कम आते हैं, पहले वाले पेरेंट्स बड़े एक्सपर्ट थे इनमें, है ना, और मेरे को लगता है बहुत ज़बरदस्त चटाके फटाके होते थे, ठीक है। चलिए, bad habit should be nipped in the bud, right. चलिए sir please tell me, Priyanka ji क्या बताऊं, मुझे ये तो बता दो मुझे बताना क्या है। अगर मुझे ये पता लग जाए मुझे बताना क्या है तो मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा आपको। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट वन बता दीजिए। बर्ड का मतलब अब होता होगा बर्ड का वो भी मीनिंग, बर्ड का मतलब कली भी होता है, ये तो पता है। चलिए जल्दी जल्दी करो यार, बहुत स्पीड से करो, है ना, और तेजी से करो यार। पहले के तो टीचरों को भी बड़े अच्छे आते थे, धो देते थे, बिना साबुन पानी के धो देते थे, है ना, बिना गलती के ही। कई बार ये लगता था बच्चों को एक हफ्ते से मारा नहीं तो आज चलो मारने वाला गेम खेलते हैं। नहीं, ये होता था पहले, लगता था कि बच्चे दो, दो हफ्ते से पिटे ही नहीं है, तो वो बे, बेवजह ही पीट देते थे। How to control mind diverting, please focus towards your goal. आपके दिमाग में आपके गोल के अलावा कुछ चले ही ना। मैं कह रहा हूं सौ प्रतिशत आप अच्छा करेंगे। मेरे दिमाग में, मैं सच बोल रहा हूं, अभी भी मैं वीडियो ले रहा हूं, मुझे पता है नौ बजे ये करना है, दस बजे ये करना है, अच्छा ग्यारह बजे ये है, यार वो भी रह रहा, वो भी रह रहा। फालतू चीजों के लिए जीरो टाइम।
मतलब आप सच बोलूं, फालतू चीजों के लिए जीरो टाइम है। दिमाग में पूरे दिन का प्लान घूम रहा है मेरे कि मेरे को पूरे शाम तक क्या करना है। मेरी कोशिश है कि मैं गूगल मीट ले लूं, फंसा पड़ा हूं लेकिन कोशिश करूंगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए इसमें आ जाएगा इन नो टाइम, इसको आप क्या बोलेंगे? इन नो टाइम, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इन नो टाइम, ठीक। अगर आपके पास नेटफ्लिक्स है, ठीक है, हटवा दीजिए अगर आपके गोल पूरे नहीं है, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं है नेटफ्लिक्स का ले रखा है पूरा और क्या कहते हैं आपके पास अमेजोन भी है, अब वहां पे सीरीज तो आएंगी, ध्यान तो भटकेगा ही, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। चलिए इसको बोल सकते हैं in no time, in no time बोलिए। चलिए अब इधर उधर की ज्यादा बातें नहीं करेंगे, बना दीजिए जल्दी से, आंसर क्लियर कर दीजिए बहुत तेजी से। When I lived in Allahabad I was going to the cinema once a week. अच्छा गाइज, मैं आज एक वीडियो डालूंगा how to improve communication skills, okay, and my way of doing things are little bit different what you normally get in the society और probably on the YouTube, okay. I will be sharing my views how to improve communication skills, and I have done the same way. I rigorously follow the same stuff. I want you to keep on doing in the same way. एक साल आप उस प्रैक्टिस को फॉलो करिए, the English problem will completely be vanished. You will never be facing any kind of problem. I believe so. चलिए, when I lived in Allahabad, I was going to the cinema once a week. देखिए लिव्ड का मतलब पास्ट की बात कर रहा है, तो प्रेजेंट में तो नहीं जाता, और वंस अ वीक जा रहा था, वंस अ वीक जा रहा था तो हैड बीन गोइंग आएगा। क्यों? क्योंकि ये एक्टिविटी वो कंटिन्यू कर रहा था। अरे आई वाज गोइंग क्यों बोलोगे यार, आई हैड बीन गोइंग होगा, ठीक है। हैड बीन गोइंग क्यों लगाएंगे? Once I lived in Allahabad I was going to, I had been going to cinema once in a week. I was going आएगा, मुझे तो लग नहीं रहा। वंस, वंस अ वीक बोल रहा है ना, तो वीक में एक बार जाता था, ठीक है। तो मेरे को लग रहा है यूज टू बी गोइंग तो कोई वर्ड ही नहीं है, हैड गॉन भी यहां नहीं आ रहा, आई वेंट आएगा या आई हैड बीन गोइंग आएगा? Yes, please share your inputs. When I lived in Allahabad I went to cinema. मैं इसको एक बार चेक कर लूं, क्या कहते हैं आप?
मेरे ख्याल से एक बार मैं चेक कर लूंगा। I went to cinema once in a week, गया या जा रहा, मेरे ख्याल से मैं डी बी लगा सकता हूं, मारा मेरे हिसाब से बी लगा सकता हूं, जहां तक मेरे को सही एक फीलिंग आ रहा है। इनमें फीलिंग तो कहीं नहीं आ रहा मुझे, और कहीं से देखो बाकी तो है ही नहीं। वेंट और हैड बीन गोइंग में थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है, ठीक है ना। हाँ, तो हैड बीन मेरे को ज्यादा प्रेफर्ड लग रहा है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट, नेक्स्ट बताइए, जल्दी से तेजी से बताइए। ये होता है cutting a sorry figure. Cut a sorry figure का मतलब क्या है? जैसे मानिए मैंने कल कम से कम छह सात लोगों से इंटरव्यू रिलेटेड बात करी, बट उसमें एक आध दो लोग जो है they cut a sorry figure in the interview, यानी वो उस लेवल पे नहीं बोल पाए जिस लेवल पे उन्हें बोलना चाहिए, राइट। हाँ जी, अगर मैं बोलूं ये उस लेवल पे नहीं बोल पाए जिस लेवल पे उन्हें बोलना चाहिए, they cut a sorry figure. Cutting a sorry figure मतलब होता है घबरा जाना। कट अ सॉरी फिगर का मतलब क्या होता है? घबरा जाना, बैफल्ड हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, राइट। बैफल्ड हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, और इंग्लिश में बोलते हैं I cut a sorry figure in the interview, I cut a sorry figure in my maiden speech, I cut a sorry figure during that particular period and all that, okay. तो कटिंग अ सॉरी फिगर का मतलब होता है घबरा जाना, कंफ्यूज हो जाना, ठीक है, बहुत फेमस है। चलिए हाँ जी, नेक्स्ट वन बताइए, कौन सी डायरेक्ट एड्रेस है एब्सेंट पर्सन और एब्स्ट्रैक्ट, इसको जल्दी बताइए। बहुत प्यारा है यार ये फिगर ऑफ स्पीच भी करते रहना। आप जब एक एब्सेंट पर्सन को, एक इनएनिमेट एंटिटी को एड्रेस करते हो, पुकारते हो, ठीक है ना, जिसको बोलते हैं पुकारना, संबोधन करना, और जिसको आप बोल सकते हो एड्रेस करना, राइट, ये ध्यान रखना, जिसको आप बोल सकते हो एड्रेस करना, तो वो आपका क्या होगा, वो आपका होगा बेसिकली अगर मैं बोलूं तो अपोस्ट्रोफी, राइट, वो होता है संबोधन करना, अपोस्ट्रोफी, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, अच्छा मैं अब ये आपके क्वेश्चन कल लूंगा, मैं चाहता हूं थोड़ा वोकैब पे आप काम करें, मैं इनके क्वेश्चन कल लूंगा। चलिए आ जाइए, कुछ जरा अच्छे वर्ड देखते हैं। हाँ जी, जल्दी जल्दी करेंगे। स्नेल स्पेस पे पढ़ाई तो नहीं चल रही है आपकी, है ना? कल मेरे से कोई बोलते हैं सर अभी हमने इंटरव्यू की तैयारी नहीं की, मैंने कहा कार्ड छपवा दूं क्या मैं आपके लिए, मेरे को तो गुस्सा आ जाता है फिर मैं सच बोलूं, और मेरे को आ जाता है गाइस, आप इसमें चाहे कुछ भी माने या क्या है, मेरे को आ जाता है। कल मेरे से कोई बोल रहा है सर अभी मैंने इंटरव्यू की तैयारी शुरू नहीं करी, मैंने ऐसे ही कुछ एक दो पूछ लिए, मैंने कहा बताओ केवीएस के हेड कौन है, या फिर केवीएस में कितने स्कूल्स हैं, है ना, केवीएस कितने डिस्ट्रिक्ट में है, या क्या रीजनल ऑफिस कित, अब वो आंसर नहीं कर पाए तो मैंने पूछा क्यों नहीं कर पा रहे हो, कह रहे सर अभी तैयारी नहीं करी। मैंने कहा कार्ड छपवा दूं आपके लिए कि भाई आओ कि तैयारी कर लो, है ना, भिजवा देता हूं घर पे कार्ड कि भैया तैयारी कर लो। तो स्नेल स्पेस पे अभी भी अगर आपकी पढ़ाई चल रही है, यार देखो मैरिट जो भी आनी है आ जाएगी, आ गई नाम आ गया तो भागते फिरेंगे हम, सच बोल रहा हूं। ये मेरी को, ये मैंने आदत देखी है सबके अंदर। अभी क्या है ना, अभी कूल है, आराम से बैठे हैं, जिस दिन नाम आ गया ना लिस्ट के अंदर कि भाई ठीक है सो एंड सो पर्सन आ जाओ दो हफ्ते में इंटरव्यू पे, अब फिर देखना उसके बाद हमारा रिएक्शन, वो दो हफ्ते हाथ पैर कांपते ही रहेंगे हमारे। तो थोड़ा सा मेरी रिक्वेस्ट है, आप जरा स्पीड अप कर लो, स्नेल स्पेस पे पढ़ाई मत करो। स्नेल स्पेस मतलब होता है जब कोई चीज बहुत स्लो वे में की जाए, ठीक है ना, जब चीज कोई बहुत स्लो वे में की जाए, राइट, ये ध्यान रखना। चलिए, गिव अप द घोस्ट का मतलब होता है कोई जब डाई हो जाता है, ठीक है। My grandfather give up the ghost, इसके लिए और क्या बोलते हो आप, किक दी बकेट। इसके लिए आप और क्या बोलते हो, किक दी बकेट, राइट, ये ध्यान रखिएगा। नहीं मैं तो कल सच में यही बोला, मैंने कहा कार्ड छपवा दूं, घर पे भेज दूं कि भाई प्लीज तैयारी शुरू कर लो। मैं थोड़ा बोल देता हूं यार, मैं क्या करूं, थोड़ा मजबूर, कई बार आदमी बोलते हैं ना आदतों से मजबूर होता है, बोले बिगर बाज नहीं आते, हम उनमें से एक हैं, अगर हमें बोलना है तो हम बोल देंगे। चलिए, स्वेल्ड हेड क्या होते हैं? कुछ लोग स्वेल्ड हेड होते हैं, जरा सी नॉलेज आती नहीं और अपने आप पर करने लगते हैं बहुत ज्यादा घमंड, ठीक है ना। तो some people become swelled head, थोड़ा सा कमाना एक्स्ट्रा कर दें बस शुरू, और थोड़ा सा नॉलेज आ जाए, ठीक है, तो वो स्वेल्ड हेड बन जाते हैं। देखिए लाइन भी दे रखी है, आ, क्या कहते हैं, don't compliment him any more, he is like he will get a swollen head. उसको ज्यादा कॉम्प्लीमेंट मत करो, थोड़ा सा नहीं तो स्वेल्ड हेड बन जाएगा। He is a swollen head and does not respect others, यानी कैसा बंदा है, एरोगेंट है, ठीक है ना, कैसा बंदा है, एरोगेंट है। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, एक रिक्वेस्ट है मेरी बस आपसे, वो रिक्वेस्ट ये है कि कुछ वर्ड ना टेलीग्राम पे शेयर कर दिया करो, जैसे आपको ये रिवाइज करने हैं तो लिख दो यार, यही लाइनें लिख दो, है ना, कि भाई सोलन हेड है, कुछ है, ये दो चार लाइनें लिख दोगे आपको ये याद हो जाएंगे सौ प्रतिशत। आपने जहां इनको टेलीग्राम में शेयर करा, और मैं कहता तो हूं मेरा टेलीग्राम यूज करिए ना आप शेयर करने के लिए, पूरे दिन ओपन रहता है, जो मर्जी, हाँ जो मर्जी मतलब मत शेयर मत कर दीजिएगा, है ना। ऐसा नहीं है कि हाँ भाई नई मूवी आई है लो जी, ठीक है, लो टेलीग्राम पे मूवी देखो, वो सब अलाउड नहीं है। कोई भी मटेरियल रिलेटेड टू पढ़ाई वढ़ाई आप शेयर कर सकते हैं। चलिए चलिए बताइए जल्दी, अगर कोई इन द पिंक है तो वो क्या है, जल्दी बता दीजिए। हमारे पास छह मिनट पड़े हैं और हम लोग गाइस इसको बिल्कुल टाइम से एंड कर देंगे। <clears throat> चलिए, Marsha has recovered from the flu and is feeling in the pink again. अगर कोई इन द पिंक है, ठीक है, अगर कोई इन द पिंक है, ठीक, हाँ जी, अगर कोई इन द पिंक है, कहां बफरिंग हो रहा है, मैं अटक जाता हूं क्या एक आध बार। चलो ये हो गया इन गुड हेल्थ, इसको आप क्या बोल सकते हो, in good health, right. In the pink का मतलब होता है in good health. Telegram channel मेरा है इंग्लिश बाय Deepak Sir, ठीक है, you all can get connected to me. अगर मैं बोलूं टेलीग्राम चैनल क्या है, English by Deepak Sir, right, ये ध्यान रखना। ऑल मेरे से आप जुड़ सकते हैं। कोई भी कोर्स ले रहे हैं तो मेरा कोड है दीपक, तो उस कोर्स को भी ले सकते हैं दीपक कोड लगाकर, है ना, 35% का आपको डिस्काउंट मिलता है। चलिए हाँ जी, आ जाइए जल्दी से, नेक्स्ट देख लेते हैं। डाउंटलेस, ये कुछ मैं पांच वर्ड करा रहा हूं जल्दी जल्दी, इसके लिए नीचे तो आपको लिखा भी है। अब एक काम बस आप कर दीजिए, एक रिक्वेस्ट कर दीजिए, वो क्या है, इनके एडिशनल सिनोनिम्स बता दीजिए। एक रिक्वेस्ट और है, इनके एडिशनल सिनोनिम्स बता दीजिए, ठीक है। चलिए लेट्स डू इट फास्ट, इनके एडिशनल सिनोनिम्स बता दीजिए जल्दी से, बहुत स्पीड से बता देना। डाउंटलेस का सिनोनिम बता दो, ठीक है। सोल्जर को डाउंटलेस होने की जरूरत है तो उसे इंट्रिपिड होने की जरूरत है। इंट्रिपिड का मतलब क्या होता है, जो एक तरीके से अगर मैं बोलूं तो जो बहुत बहादुर सोल्जर्स होते हैं।
और इंट्रेपिड अभी मेरे ख्याल से अपने एग्जाम में भी आया था, है ना, इंट्रेपिड हमारे एग्जाम में भी आया था, वो क्या है? फियरलेस। यार आपको ना, मैं सच बात बोल रहा हूँ, थोड़े टाइम जुड़िए, इंग्लिश नजर आने लगेगी। ये स्लगिश, एस्ट्यूट, कवर्ड, प्यूसीलैनिमस, है ना, पॉल्ट्रून, ये सारे वर्ड याद हो जाएंगे, है ना, सारे के सारे याद हो जाएंगे। और मैं कोई बहुत ज्यादा ट्रिक व्रिक नहीं, आइए जुड़िए पढ़िए, याद हो जाएंगे बस। चलिए डीसल्ट्री, <clears throat> मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूं, do not, do not prepare anything in desultory fashion. ऐसा नहीं है मन करा पढ़ लिए, मन भाई पढ़ना का मन करता नहीं है। मन पता है क्या करता है? मन करता है कुछ एंटरटेनिंग चीजें देखो, है ना। और यही रीजन है, कोई आपको कोई एडिशनल वीडियो दिखाता है तो उसके लाखों व्यूज, कोई कहता है बेटा आकर पढ़ लो तो उसके हजारों भी नहीं जाते, है ना। तो सीधी बात है, people are looking for entertainment. अब हर जगह एंटरटेनमेंट नहीं मिल पाता है, आपको कई बार एक सीरियस, है ना, स्टडी करके भी काम चलाना होता है। डीसल्ट्री फैशन में तैयारी मत करिए। आपको लगेगा आप पूरे दिन पढ़ाई कर रहे हैं, बट प्रोडक्टिव पढ़ाई नहीं होती वो कई बार। तो थोड़ा सा जुड़ के लगकर अच्छे से पढ़ाई करिए, रेंडमली मत करिए, है ना। रेंडमली मतलब कुछ भी उठा लिया, कोई भी काम कर लिया, है ना। चलिए नेक्स्ट वन बताइए, डीफैल्केशन, इसके दो तीन सिनोनिम बताओ जल्दी से। डीफैल्केशन का वर्ड बता दो जल्दी से। Defalcation, some government officials are expert at defalcating public funds and feathering their own nest. Defalcation हमने बहुत बार पढ़ा है, इसका सिनोनिम और क्या होता है? फिडलिंग दी अकाउंट, फिडल करना, फिडल दी अकाउंट्स यानी घपला करना, ठीक है ना, अम्बेजलमेंट करना। यार ये इतने भारी वर्ड है कि अगर आप इनको स्टार्ट कर दे, आप कहीं बोलिए तो सही, द डीफैल्केशन ऑफ फंड्स किया है। डीफैल्केशन अपने आप में भारी वर्ड है, जैसे ही आप बोलोगे ना उसने डीफैल्केशन ऑफ फंड किया है, चारों तरफ से तालियां बजनी शुरू हो जाएंगी आपके लिए कि प्रभु आप कहाँ थे, आज आपने दर्शन दिए, है ना। और अगर ज्यादा तालियां चाहिए तो एम्बेजलमेंट भी बोल देना। और सुनो, लोग आपको कंधों पे उठा ले, मतलब कंधे पे उठा ले मतलब उस सेंस में कि मतलब चीयर करने के लिए कि हाँ भाई बंदा ग्रेट है, तो पैक्यूलेशन भी बोल देना, ठीक है ना। और बोलिए, मैं बार-बार बोलता हूं, बोलिए, किसी से मत डरिए। लोगों की ओपिनियन मैटर नहीं करती हमारे लाइफ में कई बार, ठीक है, हमारा अपना करियर मैटर करता है, ध्यान रखिएगा। हम दूसरों के डर के मारे कोई काम क्यों ना करें, मैं सच बोल रहा हूं, हम दूसरों के डर के मारे नहीं करते। दूसरा क्या सोचेगा, हमारा को इंग्लिश बोलते टाइम ना एक ही दिमाग में घूमता है, दूसरा क्या सोचेगा। मैं कह रहा हूं सोचने दो ना, एक दिन तो अच्छा सोचेगा, ये पक्की बात है, है ना, एक दिन वो अच्छा सोचेगा, ये सही बात है, ठीक। हाँ जी, चलिए ये हो गया स्टील करना। चलिए डायर कॉन्सिक्वेंसेस, अगर आप भाई ज्यादा डिले करते हैं, there can be a dire consequences of this. हम लोग पहले ही, हम लोग सच बोल रहा हूं, हम लोग पहले ही बहुत डिले कर चुके हैं, हम लोग पहले ही बहुत परेशानी में रह चुके हैं, इतना टाइम हो गया इंग्लिश के पीछे भागते भागते, लेकिन कवर नहीं कर पा रहे। सबसे बेस्ट यही है, है ना, हाँ जी, सबसे बेस्ट यही है, कंधे पे उठाना, अदरवाइज नहीं लेना, जैसे जोश में उठा लेते हैं ना लोग। हाँ जी, डायर कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब बड़े हॉरिबल कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, राइट। अगर वर्ल्ड वॉर छिड़ जाती है, है ना, अगर वर्ल्ड वॉर छिड़ जाती है तो उसके डायर कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। मतलब मैं, मैं सही बात बोलता हूं, हम वैसे कभी नहीं ख्याल रखते किसी का, लेकिन जब हम इंग्लिश बोलते हैं ना तो हम बड़ा ख्याल रखते हैं कि दूसरा क्या सोचेगा, है ना। और वैसे हम दिन भर बड़बड़ बड़बड़ करते रहते हैं, ये नहीं सोचते दूसरा क्या सोचेगा। इंग्लिश बोलते टाइम दूसरों का ख्याल आ जाता है, अरे हमें खुद ही नहीं बोलनी होती, प्रॉब्लम ये है ना, तो इसलिए हमें दूसरों का ख्याल आ जाता है। चलिए dilettantes, even if you are a dilettantes, ठीक है, लेकिन हाँ डिलेटेंटेस होते हैं वो लोग जो यार बहुत सीरियस नहीं होते, ठीक है ना, जो बहुत सीरियस नहीं होते, नॉन प्रोफेशनल लोग होते हैं, ठीक है। डिलेटेंटेस क्या होते हैं, जो सीरियस नहीं होते, they are the non professional guys. और कहीं ना कहीं क्या होते हैं, मतलब कहते हैं ना कम एंड गो, आते हैं दो चार दिन देखेंगे, अरे सर ये हमारे बस की नहीं है। और ये सही बात है, अगर आप एक साल गुजार लेंगे इंग्लिश के साथ तो मुझे लगता ही नहीं आपको प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम तब आती है जब आते आप एक हफ्ते के लिए हो, फिर जाते दो महीने के लिए हो, फिर दो महीने बाद सर पे डंडा पड़ता है कि भाई कहीं इंटरव्यू में फेल हो गए, कहीं पर कुछ गड़बड़ हो गई, फिर लगता है ओहो इंग्लिश तो करनी चाहिए, फिर एक महीना कहीं चले जाते हो, फिर गायब हो जाते हो। वो एक प्रॉब्लम एरिया है। आप एक, एक साल टिक कर ढंग से जुड़कर आप काम करिए, मैं पक्का कहता हूं आपको दिक्कत नहीं आएगी। फिर बैठिए किसी भी एग्जाम में, ठीक है, बहुत आसान हो जाएगा। चलिए आज बस इतना ही था दोस्तों। Thank you so much for coming and giving your time, ठीक है। A lot of additional gyan is also provided, so don't take it otherwise, ठीक है। And that gyan is just for, you know, just to improve our thought process as well, and to ensure that, you know, if we are making mistakes in our life, we, we should not commit those mistakes. The sole purpose is to, you know, improve our life, improve our thought process as well, है ना। हाँ, don't take it otherwise, okay. चलिए अच्छा, I saved my husband's number as dilettante. Public में ऐसी बातें ना करें, है ना। हाँ जी, पब्लिक में ऐसी बातें ना करें, ठीक है। हाँ, ये सोशल मीडिया है, हो सकता है आपके हस्बैंड ये वीडियो देख रहे हो और उन्हें डिलेटेंटे का मतलब ना पता हो, अलग बात है, लेकिन देख सकते हैं, ठीक है। चलो bye bye guys, thank you so much. कल मिलता हूँ फिर से, है ना, और will try to add something new stuff, some will try to add more more new knowledge and other things, and I hope you are going to get something out of it. Okay, चलिए, thank you so much, bye bye guys, bye bye everyone.